प्रभु मैं तेरा तेरा तेरा, तू मेरा मेरा मेरा, मैं तेरा तेरा तेरा, तू मेरा मेरा मेरा। हर इंसान समझता है कि ये बुरा है, पर जब बुराई अच्छाई का जामा पहन लेना तो समझ लो उससे दस कोस दूर रहना चाहिए और आपकी भी बर्बादी हो सकती है जब आपकी बुराई कोई अच्छाई का जामा पहन ले। और ये हम समझते भी होते हैं कि हम अच्छाई का जामा डाल रहे हैं। આપણે ઓળખતા હોઈએ છીએ આપણી જાતને, તેમ છતાંય આપણે ધર્મ, કર્તવ્ય વગેરે વગેરે સારા શબ્દોનો ઉપયોગ કરતા હોઈએ છીએ. ऐसे कुछ लोग को हम जानते हैं, એકબીજાને ભોળવે અથવા એકબીજા સાથે વાત કરવાની, मतलब ये समझो विषय विकारों की बढ़ोतरी में एक व्यक्ति दूसरी व्यक्ति के लिए अच्छाई का जामा पहनता है कि इस इंसान की साधना की स्थिति बहुत अच्छी है, इसीलिए मैं बातचीत कर रहा हूँ। हनुमान जी के दर्शन होते हैं उसको, उसको गुरुदेव आते हैं सपने में, उसको भगवान आते हैं। तो ऐसे व्यक्ति से बातचीत करने में कभी भी ऐसे व्यक्तियों का भरोसा करियो ही मत। कभी भी कोई व्यक्ति आपको गुमराह करने की कोशिश करता है कि उसकी साधना की स्थिति बहुत अच्छी है, जिसकी साधना की स्थिति बहुत अच्छी होगी वो कहने को रहेगा ही नहीं कि उसकी स्थिति बहुत अच्छी है। वो बोलता नहीं है, उसकी आंखें बताती है कि उसकी स्थिति अच्छी है, उसकी चाल ढाल बताती है, उसका धैर्य और गंभीरता बताती है कि उसकी स्थिति बहुत अच्छी है। वो अट्रैक्शन, दूसरों को अट्रैक्ट करने के लिए कोई भी बात नहीं करता। मेरी स्थिति बहुत अच्छी है, बहुत ऊंची है और मैंने तो इतने इतने भगवानों के दर्शन किए, इतना ऐसा ऐसा मेरे जीवन में घटित होता है। ये जब जब शब्दों में आती है बात, तब तब वो आपको मोह जाल में फंसाने के लिए आती है। इसीलिए सावधान होना बहुत ज़रूरी है। और कलयुग में तो ऐसे कई सारे निकल पड़ते हैं, कई सारे ज्ञानवान भी बन जाते हैं, देव दर्शन भी हो जाता है उनको, सपने में उनको कुछ कुछ दिखाई भी देता है। तो अच्छाई अच्छाई है, बुराई बुराई है। अच्छाई और बुराई में फ़र्क आपको पता चलेगा, पर अच्छाई के जामे में बुराई का फ़र्क समझना सूक्ष्मता की निशानी है। उससे सावधान रहना चाहिए। और कलयुग में तो अक्सर ऐसा होता है, हम अपने ही मन को उल्लू बनाते रहते हैं, दूसरा हमें बनाए उससे हम ही पहले अपने आप को बनाते हैं। आपका मन जब कहता है ना कि आपको ये नहीं करना चाहिए।
दूसरा मन आपको कहेगा, मैं तो इसीलिए कर रहा हूँ कि मेरी ना साधना बढ़ रही है, ऐसे करने से मेरी स्थिति बहुत अच्छी हो रही है। जो है सो है। कभी भी कोई व्यक्ति अपनी आत्मा पर धूल नहीं डाल सकता। आप किसी और को उल्लू बना सकते हो, पर अंतरात्मा को कभी नहीं बना सकते। अंतरात्मा घूस नहीं लेती, भ्रष्टाचार मुक्त है। हर व्यक्ति भ्रष्टाचारी हो सकता है। वकील पैसा लेके आपके खिलाफ, पैसा आपसे लेके आपके खिलाफ केस लड़ेगा, लड़ सकता है, किसी और की पार्टी में जा सकता है, है ना। निर्दोष लोग आज भी मारे जाते हैं और मारे जा रहे हैं। तो सत्य के खिलाफ उसकी वो घूस ले रहा है, पर उसकी आत्मा तो गवाह है ना, वो घूस नहीं लेती, फिर भी वो उससे अलग रहती है। वो जानता है कि मैं ले रहा हूँ, वो जानता है कि मुझे सत्य के खिलाफ जजमेंट देना है, वो घूस ले रहा है, पर उसकी आत्मा फिर भी उससे निर्लिप्त है। तो वो जो चीज़ है ना, उसे कभी किसी ने दगा नहीं दिया आज तक, और उसको किसी ने दगा नहीं दे पाया, तभी ये कहा जाता है, तप करे पाताल में प्रकट हुए आकाश। जिस विचारों के आप हो और जिन विचारों के लक्ष्य को आप सिद्ध कर रहे हो, वो आपके कर्मों के द्वारा बोलता ही है। नहीं बोलता है फिर भी आपके विचार आपके वातावरण की, की औरा से बोलते हैं। इसलिए कभी भी अपने आप को धोखा नहीं देना चाहिए। इंसान जगत को धोखा दे रहा है, पर स्वयं को धोखा नहीं दे। स्वयं आत्मा है, आत्मा को कभी कोई धोखा नहीं देता। तो भलाई बुराई, बुराई पता चलती है। बुराई जब अच्छाई का जामा पहन ले, थोड़ी मुश्किल ज़्यादा हो जाती है। उसे खोल दो, स्पष्ट रहो। ईश्वर ने मति क्यों दी है, विवेक क्यों दिया है? अगर वो स्पष्टीकरण हमारे चित्त में नहीं आया तो पशु तो समझने से ही बाहर है ना। सबसे श्रेष्ठ योनि कौन सी? मनुष्य की ना। बाकी तो सब हमसे नीचे। एक ही व्यक्ति, एक ही योनि है जो पशुओं से अलग है और वो ऊपर है, वो है विवेक की योनि, है ना। मतलब विवेक किसको है? मनुष्य को है। हम भी अगर अपने आप पर धूल डालते रहेंगे तो सत्य कहाँ प्रकट होगा? पशु को तो कुछ पता ही नहीं। मुझे लगता है उल्टा पशु ज़्यादा सहज रहते हैं, ज़्यादा नेचुरल रहते हैं।
हम बहुत ड्रामेबाज हैं, इंसान ज़्यादा ड्रामा करता है, उन्हें ड्रामे की ज़रूरत नहीं है, जो है सो है। अपनी आत्मा से श्रेष्ठ कोई दूसरी वस्तु नहीं है। जितना हम दूसरों से इम्प्रेस होते हैं ना, जितना ही हम दूसरों के प्रभाव में होते हैं, उतना ही हम अभाव में जीते हैं। स्वभाव में जिए ना, अपने अपने स्वभाव में जिए, जैसा है वैसा है। मन में पाप है, बेईमानी है, आप बाहर से कितना ही मीठा बोलो, उसका आत्मदेव जो उसके भीतर बैठा है। वो एक बुढ़िया नहीं, वो घोड़े पे एक आदमी जा रहा था, बुढ़िया के हाथ में पोटली थी। मैं बूढ़ी हूँ बेटा, मेरा पोटला तो वहाँ तक छोड़ दे। बोले नहीं नहीं बुढ़िया, मैं फिर वो कहाँ छोड़ूंगा और तू कहाँ ढूंढेगी, कहाँ, ये सब मेरे से नहीं होगा। थोड़ी देर के बाद वो घोड़े सवार वापस आता है, कहता है अम्मा जो तेरे हाथ में पोटली थी ना, दे दे मुझे, मैं छोड़ दूँ। बोले नहीं नहीं दूंगी। बोले अम्मा पहले दे रही थी बुला बुला के, अब क्यों नहीं दे रही? बोले जिसने तुझे बेईमानी के लिए प्रेरणा दी, उसी ने मेरे भीतर तुझे नहीं देने के लिए प्रेरणा दी। पहले तू जब गया तब सच बोल के गया कि मैं नहीं लेके जा सकता। अब जो तू आया ना, वो मैनिपुलेट होकर आया। तूने अपने आप को वो कर दिया कि भाई हो सकता है बुढ़िया की पोटली में कुछ हो, चुरा लूंगा। तो जिसने तुझे बेईमानी की प्रेरणा दी, उसी ने मुझे तुझे मना करने की प्रेरणा दी। तो वो जो है ना, वो आत्मा आपके भीतर बैठा, सामने वाला आपसे दगा कर रहा है, ये आपको पता चलेगा और चल सकता है। कब? जब हमारा अंतःकरण शुद्ध होता है, आपको पता चलता है वो झूठ बोल रहा है। पर कहीं हमारा लोभ हावी हो जाता है ना, फिर हमें लगता है चलना करने दे, हो सकता है कुछ पच्चीस परसेंट हमको ज़्यादा मिल गया तो गया, पचास गया, पच्चीस नहीं ऊपर थी पच्चीस गया। हम आपसे ये कहते हैं कि जैसे दो व्यक्तियों के बीच में संवाद बहुत आवश्यक है। दो व्यक्ति भी यदि आपस में संवाद नहीं करते तो विवाद होता है। ऐसे ही आप अपने आप से, अपने परमात्मा से संवाद जारी रखो। इससे भी यदि संवाद नहीं करोगे ना, तो इससे भी विवाद होता है और इसका विवाद भारी पड़ता है। थोड़ा सा इससे भी संवाद जारी रखो। कुछ समय ज़रूर भक्ति के लिए निकालना चाहिए, उसका संवाद है। कहीं जाते हैं बाहर तो हम अपने घर के बड़ों को कह के जाते हैं कि हम जा रहे हैं।
चलिए खाना खा लीजिए, कहते हो ना, चलो બેસીને જમી લઈએ। ઘરના મોટા વ્યક્તિઓ आओ और मम्मी બેસો જમી જમવા જમી લઈએ। बाहर जा रहे हो तो पापा हूँ बाहर जाऊँ छूँ, <clears throat> माँ मैं बाहर जा रही हूँ। उसे तो कहो ठीक है, वो आपके शारीरिक संबंध है, ये परमात्मा आपका आत्मिक संबंध है। उसे भी कहो चल मेरे साथ, मैं जा रहा हूँ बाहर, चल जाके आते हैं। कहीं पर भी आपकी पीछे हट नहीं होगी, ये बात पक्की। संवाद, परमात्मा से संवाद। हम ये भूल गए ना, ईश्वर से संवाद बनाए रखना चाहिए, तो विवाद को स्थान नहीं होता। संवाद, गुरु से संवाद, परमात्मा से संवाद, आकृति कोई भी हो, आप जिसे इष्ट मानते हो अपना, उसे संवाद होना ज़रूरी है।